राश्ट्रिय राजधानी दिल्ली समेथ उत्तर भारत के कई राजजों में बारिश के चलते तापान में गिरावट दर्जुई है जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है बारतिय मौसम विज्ञान विभाग के मताबिक 21 जून तक बादल इसी प्रकार चाय रहेंगे तो वहीं बारिश भी होते दिख सकती है मौसम विभाग के अनुसार आज दिल्ली, हरियाना, पंजाब, चंडीगर समेत उत्तर प्रदेश के कई जिलों में बारिश होने की पूरी संभावना है दिल्ली में 21 जून तक हलकी बारिश की संभावना बनी वी है बारिश के आसार को देखते वे, रविवार के लिए औरेंज अलडवी जारी कर दिया गया था इसके अलावा, 30-40 किलोमीटर प्रती गंटे की रफ्तार से हवाय चलने का भी अनुमान है वही 22 जून तक दिल्ली में आस्पान में बादल दीख सकते हैं और गर्मी से राहत जारी रहेगी वही राजिस्तान में 21 जून तक राजिस्तान के अधिकांच जिलो में निगरानी की चेतावनी जारी की गई है क्योंकि तेज हवाओं के साथ बारिश होगी मौसम विभा के जारी आंकडों के अनुसार शुकरवार को पिछले 24 गंटों में सिर्फ दो जगा बारिश होई थी उसमें भी अलवर में सबसे जादा 34.5 mm और करॉली में मामुली 2 mm बारिश दर्च की गई थी 22 जून से राजिस्थान में मौसम में थोड़ा बदलाव देखने को मिलेगा लेकिन गर्मी सिराहत नहीं मिलेगी मही बिहार में मौसम विज्ञान केंदर पटना के अनुसार आज बिहार के सभी 38 जिलों में बारिश होने के आसार है तीन जिलों में भारी बारिश को लेकर चितावनी भी जारी कर दी गई है इसके साथ ही तेज हवा के साथ विजली चमकने और कई स्थानों पर वज़पात को लेकर अलर्ड भी जारी कर दिया गया है मौई पंजाब में अगले दो दिन बारिश का सिसला जारी रहेगा राहत भी मिली है वहीं जम्मू कश्मीर की बात की जाये तो जम्मू कश्मीर में अगले कुछ दिन इसी प्रकार बारिश के आसार बने हुए है 23 जून से मौसम में थोड़ा बदलाव देखने को मिलेगा वहीं 22 जून तक अधिकतर जिलों में तेज बारिश का अनुमान जाहिर किया गया है जिसके बाद औरेंज लट भी जारी कर दिया गया वहीं उत्राखंड की बात की जाये तो उत्राखंड के अधिकतर जिलों में आज बारिश देखने को मिलेगी राज्य के अधिकतर हिस्तों में आज नियूंतम तापमान 12 डिगरी सेल्सियस और अधिकतम तापमान 21 डिगरी सेल्सियस रह सकता है इस पूरे सब्ता मौसम इसी प्रकार उत्रखंड में बना रहेगा ब्यूर्ड पोर्ट, मार्केट टाइम्स टीवी